आज मैं आपको बताऊंगी भुनेवे गोश्ट की रेसिपी कैसे त्यार की जाती है उसके लिए मैं एक किलो यहां पर बड़ा गोश्ट यूज कर रहे हूं तकरीबन 11-12 हरी मिर्च ग्रीन चिली दो बड़े साइस के टमांटर फुल टेबल स्पून इसमें रेट चिली पाउडर सुरफ मिर्च हाफ टेबल स्पून इसमें सोल्ट नमक फुल टी स्पून इसमें टर्मरिक पाउडर फुल टेबल स्पून इसमें मैं जिंजर गार्डिक पेस्ट्र यूज कर रहे हूं और तकरीबन आदा किलो प्यास प्रेशर कुकर में मैंने गोष्ट डाल दिया है इसके अंदर अब मैं प्याज़ एट कर दूँगी हरी मिर्च टमाटर और इसमें एक मगज़ और इसमें मुझ़ आजा पानी आज़ अब मैं इसको ठकन लगा कि इसको थोड़े के यह पकने लिए रख दूँगी जब यह इसमें बोईलोना शूरू हो जैगा फिर मैं इसका कुकर ऱा दूगी प्रेशर के बाद यह पकना शुरू हो गया अब अमे इसका प्रेशर नवा दूएंगी तेज पराज़ा प्रेशर में आपको बाद में बता दूएं इसका तूरे 10 मिंट करें ऐसे पानी आपके इसे अचे से भून दूगी, और फिर जब पानी खुषप हो जागा तो चली हो जब इसे गडा के भून दूगी 10 मिंट का मैंने दखकन लगा के से रख दिया था यह देखिए इसका पानी फुश्क हो गया है अब मैं इसके तो कुकिंग को एलाइड कर दोंगी दो बड़े चमच इसे चे से मिक्स कर लोंगी और इसमें 4 रेट चिरीज भी यूज करोंगी मैं ताके थोड़ा सा स्पाइसी हो जाए मैंने इस इच्छे से कुकिंग को इडाल के भून लिया है अब मैं इसके अंदर गरम सालाइड कर दोंगी हाफ ती स्पॉन और सुखी मेथी इसे कुछ दूर दायका अच्छा हो जाता है और पांच मिंट के लिए इसे मैं लोग लेंपे पकने के लिए रख दूँगी पांच मिंट के बाद मैंने इसका चुला बन कर दिया है और सालर बन के त्यार है भूनेवे बोश्ट की रेसिपी बन के त्यार है इसे गार्णिश करने के लिए इसमें मैंने बारी कुटावा हरा धनिया डाला है आप इसे ट्राय करें यह आपको दुरूर पसंद आएगी फिर आप मुझे कमेंट करके बताएं आपको यह मेरी रेसिपी कैसी लगी और अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें इसे शेयर करें और इसे सब्सक्राइब करना मत भूलें अलाहाफेज